चीन के हरे भरे बांस के जंगलों में पोपू नाम का एक प्यारा सा पांडा रहता था। पोपू बहुत ही शांत और मृदुभाषी था। उसे बांस खाना और जंगल में घूमना बहुत पसंद था। लेकिन एक चीज जो पोपू को हमेशा खलती थी, वह थी उसकी अकेलापन। जंगल में बहुत सारे जानवर थे, लेकिन पोपू के पास कोई खास दोस्त नहीं था। एक दिन पोपू जंगल के पास स्थित एक बड़े झरने के किनारे पर बांस के ताजे तने खा रहा था। तभी उसने देखा कि एक छोटा सा बंदर, जिसका नाम मिंकू था, पास के पेड़ से लटक रहा था। मिंकू बहुत ही शरारती और चंचल था और वह पोपू को देखकर मुस्कुराया।
मिंकू ने पूछा, अरे पोपू, क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगे?
पोपू को यह सुनकर बहुत खुशी हुई। वह बोला, हाय, क्यों नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर तुम मेरे दोस्त बन जाओ। उस दिन से पोपू और मिंकू अच्छे दोस्त बन गए। वे हर दिन साथ में खेलते, घूमते और मस्ती करते। मिंकू अपनी शरारतों से पोपू को हंसाता और पोपू मिंकू को बांस के ताजे तने खिलाता। उनकी दोस्ती दिन ब दिन गहरी होती गई। एक दिन जंगल में एक बड़ी मुसीबत आ गई। वहां के जानवरों ने सुना कि कुछ शिकारी जंगल में घुस आए हैं। सभी जानवर डर गए और इधर उधर छिपने लगे। मिंकू बहुत छोटा था और उसे छिपने की जगह नहीं मिल रही थी। वह डर के मारे कांपने लगा। पोपू ने मिंकू की परेशानी देखी और उसे अपनी पीठ पर बैठा लिया।
वह बोला, तो
मैं तुम्हें सुरक्षित रखूंगा। पोपू ने मिंकू को लेकर एक गहरे गुफा में छिपा दिया, जहां शिकारी कभी नहीं पहुंच सकते थे। वहां दोनों ने तब तक इंतजार किया जब तक शिकारी जंगल से चले नहीं गए। शिकारी के जाने के बाद मिंकू ने पोपू को धन्यवाद दिया। उसने कहा, तुम सच में बहुत अच्छे दोस्त हो पोपू, तुम्हारी वजह से मेरी जान बच गई। पोपू मुस्कुराया और कहा, दोस्ती का मतलब ही एक दूसरे की मदद करना है। हम हमेशा साथ रहेंगे और एक दूसरे का ख्याल रखेंगे। इस घटना के बाद पोपू और मिंकू की दोस्ती और भी मजबूत हो गई। वे अब और भी करीब आ गए थे और जंगल के दूसरे जानवरों के लिए भी एक मिसाल बन गए थे। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सच्चे दोस्त वही होते हैं जो मुश्किल समय में एक दूसरे का साथ देते हैं और अपने दोस्त की सुरक्षा के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। पोपू और मिंकू की तरह हमें भी अपने दोस्तों के साथ हमेशा वफादारी और प्यार से पेश आना चाहिए।